नमस्ते। जल यानी पानी पूरी सृष्टि के लिए या हमारे शरीर के लिए इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। हमारे शरीर में भी 70 परसेंट लिक्विड यानी द्रव है, पानी है। अन्न के बन बिना हम कुछ दिन या एक आध महीने तो भी जी सकते हैं, लेकिन पानी के बिना हम कुछ दिन भी हम सरवाइव नहीं कर सकते। ऐसा पानी जो बहुत महत्वपूर्ण है हमारे शरीर के लिए, हमारे हेल्थ के लिए। पर कई बार क्या होता है, पानी पीते वक्त हम बहुत ऐसी गलतियाँ करते हैं जिस वजह से फ्यूचर में हमें हमारे शरीर को उसका नुकसान झेलना पड़ता है। तो आज के video में हम देखेंगे कि पानी पीते वक्त हम कौन सी गलतियाँ करते हैं और उसे कैसे सुधारना चाहिए। मैं निवेदिता फ्रॉम Incredible Yog. गलती नंबर एक है कि सुबह उठते ही फ्रिज की बॉटल, मतलब फ्रिज का ठंडा पानी पीना या दिन भर सिर्फ फ्रिज का ही पानी पीना। सुबह उठते ही जब आप अगर फ्रिज का पानी पीते हैं, उससे क्या होता है, आपका जो मतलब सुबह उठने के बाद हमारा जो जठराग्नि है वो तेज़ होता है। तो जब आप ठंडा पानी सुबह उठ के पीते हैं तो उस वजह से वो प्रोसेस स्लो हो जाती है। तो उसके जगह आपको गर्म पानी या हल्का गर्म पानी पीना चाहिए। जब हम गर्म पानी सुबह उठ के पीते हैं तो हमारे बॉडी में एक एनर्जी मिलती है, हमारे बॉडी के जो भी टॉक्सिन्स होते हैं वो दूर होते हैं, हमारा पेट साफ़ होने के लिए मदद होती है। और जब आप ठंडा पानी पीते हैं इसका उल्टा असर होता है, मतलब आपका डाइजेशन स्लो होता है, आपको कॉन्स्टिपेशन होगा, शरीर के टॉक्सिन्स जो है वो बाहर नहीं निकल पाते, तो आपके शरीर में आपको क्रैम्प या कैच आना, किसी मसल में मसल पुल होना, ये सारी चीज़ें इसका रीज़न है कि आप ठंडा पानी पीना। सुबह के टाइम ठंडा पानी पीना तो गलत है, बट दिन भर भी अगर आप फ्रिज की बॉटल से ही पानी पीते हैं तो वो भी उसका भी गलत असर आपके शरीर पे होता है। तो आपको क्या करना है, फ्रिज का पानी आपको नहीं पीना है क्योंकि वो हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं है। उसके जगह अगर आप गर्मियों में आप अगर कहोगे कि अरे हमें तो ठंडा पानी पीना है, तो आप मिट्टी के घड़े का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मिट्टी की घड़ा ये प्राकृतिक है, आपको प्राकृतिक ठंडा पानी वो देता है, हमारा शरीर को ठंडक मिलती है, प्लस मिनरल्स भी मिलते हैं। पर फ्रिज का जो पानी है वो हमें तो लगता है कि हमारी प्यास बुझा रहा है या ठंडक हमें मिल रही है, लेकिन नहीं, वो आपके शरीर को कोई ठंडक नहीं देता, बल्कि फ्रिज का पानी आपको एसिडिटी देता है, मतलब वो आपके शरीर में एसिड एसिड बना बढ़ाने का काम करता है। फिर भी अगर आप मिट्टी के घड़े का पानी भी आप नहीं पी पा रहे हो, लेकिन आपको अगर ठंडा पानी पीना है तो किसी कभी-कभी आप पी सकते हो। तो वो कैसे आपको पीना है कि फ्रिज की जो भी बॉटल है वो बॉटल से आपको ग्लास में आधा पानी भरना है और आधा पानी नॉर्मल पानी दोनों मिक्स करके आपको पीना है। अगर आप इस तरीके से पानी पीते हैं तो भी आप वो असर कम करते हैं। गलती नंबर दो है कि खड़े खड़े और चलते फिरते पानी पीना। बहुत लोगों को आदत होती है वो खड़े रह के ही पानी पीते हैं या चलते फिरते पानी पीते हैं, या फिर बहुत सारी महिलाएँ जो किचन में रहती है, किचन में काम करती है, खाना बनाती है, जब भी उन्हें प्यास लगती है वो खड़े रह के ही वहीं पे पानी पी लेती है। तो खड़े होकर पानी पीने से क्या होता है कि हमारे शरीर अंदर जो ऑर्गन्स होते हैं उस पर अननेसेसरी प्रेशर आ जाता है। प्लस हमारे जॉइंट्स के लिए वो बहुत ख़राब होती है। अगर आप हमेशा खड़े होकर पानी पीते हो तो फ्यूचर में जाके आपको नी पेन या जॉइंट पेन हो सकता है। इसीलिए हमेशा बैठ के ही पानी पीना चाहिए। गलती नंबर तीन है कि एक साथ ही बहुत ज़्यादा पानी पीना या बहुत फास्ट तेज़ पानी पीना। जब आप बहुत ज़्यादा पानी एक साथ पी लेते हैं या बहुत फास्ट पानी पीते हैं, उसका भी वही हमारे शरीर के अंदर के जो ऑर्गन्स हैं उनको अननेसेसरी उनमें एक प्रेशर क्रिएट होता है। प्लस आप जो पानी पी रहे हैं उसका आपके पूरे शरीर में उसका उपयोग होता नहीं है, क्योंकि हम जैसे कि हम खाना बोलते हैं कि धीरे खाना खाना चाहिए, हमारे सलाइवा में मिक्स होना चाहिए, वैसे ही है पानी भी हमें धीरे धीरे और घूट घूट करके पीना है ताकि वो हमारे सलाइवा में मिक्स हो और उसका भी डाइजेशन हो, मतलब पानी को भी हमारे शरीर को डाइजेस्ट करना पड़ता है। तो जब आप धीरे धीरे पानी पीते हैं आपका शरीर हाइड्रेटेड रहता है। जब आप तेज़ पानी पीते हो, भले आप कितना भी पानी पियो बट वो फ्लश आउट हो जाता है, मतलब मूत्र मार्ग से वो निकल जाता है, मतलब उसका हमें फ़ायदा नहीं हो पाता। तो इसीलिए अगर आपको शरीर को अगर आपको डिहाइड्रेट रखना है और शरीर के जो भी टॉक्सिन्स है वो बाहर निकालने हैं तो आपको हमेशा धीरे धीरे घूट घूट करके पानी पीना चाहिए। और ऐसा बहुत बार होता है कि जब आप बहुत देर से पानी अगर आप नहीं पीते बहुत समय तक के लिए, तो आपको बहुत ज़्यादा मतलब शरीर के जो सेल्स होते हैं वो बहुत मतलब वो डिहाइड्रेशन उन्हें होने लगता है। इसी वजह से हमें बहुत तेज़ प्यास लगती है और हम बहुत सारा पानी एक साथ पी पी जाते हैं। तो इसीलिए आपको क्या करना है कि आपको थोड़े-थोड़े देर में मतलब एक-एक घंटे में आपको थोड़ा-थोड़ा पानी पीना है ताकि आपका शरीर हाइड्रेटेड रहे और आपको तेज़ प्यास ना लगे। गलती नंबर फोर है कि खाने के बाद तुरंत ही बहुत सारा पानी पीना। इससे हमारे शरीर में बहुत ही बुरा असर करता है, क्योंकि जब हम खाना खाते हैं हमारे जो स्टमक होता है उसमें डाइजेस्टिव जूसेस बने हुए रहते हैं जो हमारे खाए हुए खाने को पचाने का काम करते हैं। और जब हम तुरंत ही बहुत सारा पानी पी जाते हैं तो वो जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं वो डाइल्यूट हो जाते हैं, मतलब उसमें पानी मिक्स हो जाता है। इस वजह से जो डाइजेशन है वो बहुत स्लो होने लगता है या फिर फूड अच्छे से, खाना अच्छे से डाइजेस्ट ही नहीं हो पाता। और जब खाना आपका डाइजेस्ट अच्छे से नहीं होता तो उस वजह से कई ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, जैसे कि गैस होना, एसिडिटी होना, Constipation, skin problem, hair problems, मतलब अगर आपका डाइजेशन स्लो है तो आपको बहुत सारे फ्यूचर में प्रॉब्लम्स आने वाले हैं। तो इसीलिए आपको खाने के साथ अगर आप थोड़ा सा पानी पीना चाहते हैं तो पी सकते हैं, बट अगर आपके खाने में कोई लिक्विड है जैसे कि दाल है या फिर कोई पतला पदार्थ है तो आपको पानी पीने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर खाना आपका सूखा है या ड्राई है, सिर्फ रोटी सब्जी आप खा रहे हैं तो थोड़ा सा बीच में आप पानी पी सकते हैं, लेकिन खाना ख़त्म होने के बाद आपको तुरंत पानी नहीं पीना है। आपको खाना ख़त्म होने के बाद 30 से 40 मिनट बाद ही आपको पानी पीना है। इससे आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा और आपको फ्यूचर में भी कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे। गलती नंबर पाँच जो आजकल सभी हम कर रहे हैं वो है कि प्लास्टिक बॉटल्स में पानी रखना और प्लास्टिक बॉटल्स से ही पानी पीना। मैंने देखा है बहुत सारे घरों में सुबह में ही बहुत सारी प्लास्टिक बॉटल्स में पानी भर के रखा हुआ रहता है और दिन भर घर के सारे सदस्य उसी पानी, उसी बॉटल से ले लेके पानी पीते हैं। प्लास्टिक ऐसी चीज़ है जो मतलब एक केमिकल से बनी हुई है, प्लस प्लास्टिक लीच करता है, मतलब प्लास्टिक जिसके भी मतलब खाने के या पानी के किसी के भी संपर्क में आता है तो उसमें वो थोड़ा-थोड़ा मिक्स होते रहता है। तो इसलिए हमें प्लास्टिक बॉटल से पानी पीना हमें बंद करना चाहिए। उसकी जगह आप ग्लास बॉटल या ग्लास जार में पानी भर के रख सकते हैं, स्टील के बॉटल्स, कॉपर बॉटल, अभी गर्मियों में आ, मिट्टी के आ, मिट्टी के भी बॉटल्स मिलते हैं, उससे उसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो आप आपकी लाइफ में अगर आप सच में प्लास्टिक बॉटल से पानी पीते हो घर में दिन भर तो आपको प्लीज़ वो बंद करना है और उसकी जगह आपको रिप्लेस करना है स्टील या कांच या कॉपर की या मिट्टी की बॉटल्स। गलती नंबर छः है सनसेट के बाद बहुत ज़्यादा पानी पीना। बहुत लोग ये गलती करते हैं जो दिन भर बिजी रहते हैं ऑफिस में या कहीं बाहर रहते हैं, वो ज़्यादा पानी नहीं पी पाते, तो वो अपना पानी पीना मतलब वो घर में आने के बाद वो वो पानी की जो कमी है वो पूरी करने के लिए बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं। बट इस वजह से क्या होता है, सूर्यास्त के बाद हमारा जो डाइजेशन है वो स्लो हो जाता है। जैसे कि सूर्यास्त के बाद जल्दी खाना चाहिए, वैसे ही है कि सूर्यास्त के बाद भी आपका जो पानी पीना है वो भी आपको कम करना है। जो भी आपको पानी पीना है जितना दिन भर में, वो आपको डे टाइम में मतलब छः बजे तक, मतलब सूर्यास्त के पहले आपको वो ज़्यादा पानी आपको पीना है और सूर्यास्त के बाद आपको पानी की क्वांटिटी कम करनी है। और जब आप सूर्यास्त के बाद ज़्यादा पानी पीते हैं तो उससे क्या होता है, हमारे बॉडी में वाटर रिटेंशन होता है। बहुत ज़्यादा पानी पीने की वजह से हमारे शरीर में कफ बनने लगता है। कफ के वजह से आपको साइनस का प्रॉब्लम हो सकता है, कोई भी इन्फेक्शन आपके चेस्ट में हो सकती है, या फिर आपको लगातार सर्दी होना या गले का इन्फेक्शन होना वो हो सकता है। ज़्यादा पानी पीने की वजह से आपको रात को भी दो तीन बार या तीन चार बार आपको उठना पड़ता है बाथरूम जाने के लिए। उस वजह से आपकी नींद भी खराब होती है, मतलब आपको अच्छी नींद भी नहीं मिल पाती। इस वजह से आपको सूर्यास्त के बाद पानी पीना थोड़ा कम करना है और दिन में ज़्यादा पानी पीना है। तो हमने देखा कि ये कुछ गलतियां हैं जो हम पानी पीते वक्त हमेशा करते हैं और उसे कैसे सुधारना है वो भी मैंने आपको बता दिया।
और एक सवाल मुझे सब पूछते हैं, वो है कि कितना पानी पीना चाहिए। तो ayurveda के अनुसार जितनी प्यास लगे उतना पानी पीना चाहिए, ऐसे कहा गया है। हर किसी व्यक्ति का और वो कहाँ रहता है और उसकी प्रकृति क्या है, उसके हिसाब से उसको जो पानी पीना है वो निर्धारित होता है। हर किसी की पानी पीने की ज़रूरत भी अलग हो सकती है। तो इसीलिए पानी आपको प्यास लगे उतना पीने के लिए कहा है, मतलब जितनी आपको प्यास लगे उतना पीना है। पर कैसे होता है कि जब हम, जैसे कि हम शहरों में रहते हैं या बहुत ज़्यादा काम में बिज़ी हो जाते हैं, तब हमें ध्यान नहीं, मतलब हमें थोड़ी सी प्यास लगी हुई रहती है लेकिन काम के वजह से हम ध्यान नहीं दे पाते और इस वजह से बहुत टाइम निकल जाता है कि हम उतना मतलब दो तीन घंटे तक पानी ही नहीं पिया और बाद में याद आता है कि हमें पानी पीना है। तो इस वजह से आपको ध्यान रखना है धीरे धीरे कि आपको बीच बीच में पानी पीते रहना है। अगर आप पानी कम पी रहे हैं तो हमारा शरीर हमें कुछ ऐसे लक्षण दिखाता है कि जिस वजह जिससे आप जान सकते हैं कि आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए। तो वो है कि अगर आपको हमेशा एसिडिटी अगर रहती है या फिर आप कॉन्स्टिपेटेड है, आपको कॉन्स्टिपेशन हमेशा होता है या आपको हमेशा सर दर्द होता है, आपके शरीर में आपको ज़्यादा क्रैम्प्स आते हैं कुछ भी स्ट्रेचिंग करते वक्त या ऐसे ही क्रैम्प्स आते हैं, आपको स्किन या हेयर का प्रॉब्लम है या फिर आपको हीट डिसऑर्डर्स है, मतलब ये सारे जो सिम्टम्स है वो हमारी बॉडी हमें बताती रहती है कि आप कम पानी पी रहे हो और आपको ज़्यादा पानी पीना है। अगर ये सारे सिम्टम्स अगर आपकी बॉडी आपको दे रही है तो आपको समझना चाहिए कि आपको ज़्यादा पानी पीने की ज़रूरत है। तो आज के video में हमने देखा कि हम पानी पीते वक्त क्या गलतियाँ करते हैं और उसे कैसे सुधारा जाए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी आपके सवाल होंगे तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। नमस्ते।